Hi friends, welcome to my Edu Wing channel. इस वीडियो में हम Child psychology से रिलेटेड टॉपिक को पढ़ेंगे। फर्स्ट टॉपिक है विकास की अवधारणा एवं इसका अधिगम से संबंध। तो हल्लाक के अनुसार देख लेते हैं। विकास केवल अभिवृद्धि तक ही सीमित नहीं, वरन वह व्यवस्थित तथा समन्वयगत परिवर्तन है, जिसमें प्रौढ़ावस्था के लक्ष्य की ओर परिवर्तनों का प्रगतिशील क्रम निहित रहता है, जिसके परिणाम स्वरूप व्यक्ति में नवीन विशेषताएं या योग्यताएं प्रकट होती हैं। ठीक है, इसमें व्यवस्थित का मतलब आप लोग समझ रहे होंगे, और समन्वयगत का मतलब होता है संबंध होना। जो विकास होता है उसके स्टेप बाय स्टेप सब सभी स्टेप में संबंध होता है। नेक्स्ट है मुनरो के अनुसार देखते हैं। विकास परिवर्तन श्रृंखला की वह आस्था सॉरी अवस्था है जिसमें बच्चा बूढ़ा अवस्था से लेकर प्रौढ़ावस्था तक गुजरता है, वह विकास कहलाता है। ठीक है, विकास के रूप चार प्रकार के होते हैं, इसको देख लेते हैं। आकार में परिवर्तन, जैसे शारीरिक वृद्धि होना और ये सब आकार में परिवर्तन दिखता ही भी है। अनुपात में परिवर्तन, अनुपात में परिवर्तन से अर्थ ये है शरीर का सभी विकास सभी अंगों में जो परिवर्तन होता है एक समान नहीं होता है, उसके अनुपात में परिवर्तन रहता है। पुरानी रूपरेखा में परिवर्तन, जैसे बच्चा खिसक के चलता है, तोतली आवाज़ में बोलता है तो सब चेंज होने लगता है। नए गुणों की प्राप्ति, बच्चा नए नए गुणों को सीखता है। ये हो गया विकास के रूप। अब देखते हैं विकास के सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट। विकास का एक निश्चित प्रतिरूप होता है। इसमें है यह दो प्रकार से होता है, मस्तकाधोमुखी दिशा तथा निकट दूर दिशा। मस्तकाधोमुखी दिशा में जो बालक का विकास है, पहले मस्तिष्क का निर्माण होता है, फिर बाकी शरीर के अंगों का निर्माण होता है। और निकट दूर दिशा में पहले धड़ का निर्माण होता है, फिर उसके बाद बाकी शरीर के भागों का निर्माण होता है। ठीक है, और यही जीवन पर्यंत चलता रहता है। इसका सेकंड पॉइंट है, विकास सामान्य से विशेष की ओर होता है। बच्चा पहले सामान्य चीज़ें करना सीखता है और उसके बाद विशेष क्रियाएं करता है। जैसे अगर हम देख लें अल्फ़ाबेट लिखने में पहले लाइन खींचना और जीरो बनाना, सर्कल ड्रा करना बच्चा सीखता है, उसके बाद ही क अक्षर लिख पाता है। नेक्स्ट देखते हैं, विकास अवस्था के अनुसार होता है और विकास डेवलपमेंट प्रोसीड्स बाय स्टेज, और विकास धीरे धीरे होता है, आयु के अनुसार होता है, अचानक से नहीं हो जाता है। विकास में व्यक्तिगत विभेद सदैव स्थिर रहते हैं। Individual difference remains constant in development.
विकास की गति, विकास में व्यक्तिगत विभेद सदैव रहता है, ठीक है, क्योंकि एक ही एज ग्रुप के दो बालक कभी एक एक बच्चा ज़्यादा समझदार रहेगा और एक बच्चे में थोड़ी मेच्योरिटी कम रहेगी, ये देखने को मिलता है। तो ये हमेशा बना रहता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, विकास की गति में तीव्रता और मंदता पाई जाती है। विकास की development proceeds in spiral fashion. तो विकास कभी बहुत तेज़ी से होने लगता है और कभी कभी बहुत धीमे धीमे गति से चलता है, तो इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। और शैशवावस्था में विकास तेज़ी से होता है, लेकिन बाल्यावस्था में विकास थोड़ा स्लो हो जाता है, फिर किशोरावस्था में विकास तेज़ी से होने लगता है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, विकास परिपक्वता और शिक्षण का परिणाम होता है। विकास परिपक्वता का अर्थ ये है मेच्योरिटी से, और शिक्षण, बालक को कैसे शिक्षा दी जाती है और उसमें कितनी मेच्योरिटी आ रही है उसके अनुसार ही विकास होता है। नेक्स्ट है, विकास एक अविराम प्रक्रिया है। विकास निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, ऐसा नहीं है कि रुक रुक के विकास हो रहा होता है। अब हम देखेंगे विकास को प्रभावित करने वाले कारक, फैक्टर्स अफेक्टिंग ऑफ डेवलपमेंट। तो पहला कारक है वंश, वंशानुक्रम। वंशानुक्रम से अर्थ यह है कि बालक जिस भी वंश का होता है तो उसी अपने माता पिता बाकी घर के जो मेंबर होते हैं उन्हीं के जैसे ही कुछ ना कुछ चीज़ मिलती ही रहती हैं। हाइट, बालों का रंग, आँखों का रंग और स्किन टोन, ये सब चीज़ें वंश वंश के अनुसार ही होती हैं। जैसे डिंक मेयर के अनुसार देख लेते हैं, 1965 में इन्होंने लिखा था, वंशानुगत कारक वे जन्मजात विशेषताएं हैं जो बालक में जन्म के समय से ही पाई जाती हैं। प्राणी के विकास में वंशानुगत शक्तियां प्रधान तत्व होने के कारण प्राणी के मौलिक स्वभाव और उनके जीवन चक्र की गति को नियंत्रण करती है, ठीक है। और इसमें है भिन्नता का नियम, लॉ ऑफ वेरिएशन। भिन्नता के नियम के अनुसार एक ही माँ बाप की दो संतानों में अंतर पाया जाता है। और दूसरा इसमें प्रतिगमन के नियम, law of regression. Law of regression के अनुसार अगर दो प्रतिभाशाली माँ बाप हैं तो उनका जो बच्चा होगा कोई जरूरी नहीं हो प्रतिभाशाली ही हो, वो मंदबुद्धि का भी हो सकता है। नेक्स्ट है वातावरण, इन्वायरमेंट। बच्चा जैसे इन्वायरमेंट पे रहता है वही चीज़ें वह सीखता है, उसी अनुसार उसका विकास होता है। नेक्स्ट है आहार, न्यूट्रिशन। बालक को जैसे भोजन दिया जाता है उसी के अनुसार उसके शारीरिक और मानसिक विकास होता है। और फूड अच्छा रहेगा, हेल्दी रहेगा तो उसका शरीर स्वस्थ रहेगा, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का निवास होगा। चौथा है रोग, डिजीज़। इसमें होता क्या है कि अगर कोई भी बालक बहुत बीमार रहता है, बहुत ही कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है जीवन में, तो उससे क्या होगा, बहुत अच्छी तरीके से शारीरिक विकास या मानसिक विकास नहीं हो पाएगा, वह बाकी बच्चों की तरह डेवलप नहीं कर पाएगा। ओके, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, अंतःस्रावी ग्रंथियाँ।
तो इसमें है पैराथायराइड ग्रंथि, यह हड्डियों और दांतों की मजबूती को बनाए रखने में कारगर होता है और संवेगात्मक व्यवहार और शांति बनाए रखने में भी यह अपना योगदान देता है। इसमें लंबाई बढ़ाने में थायराइड ग्रंथि काम करती है। पुरुषत्व तथा स्त्रीत्व के लक्षण के लिए जनन ग्रंथि अपना योगदान देती है और इसका अगर स्राव अच्छे से हो रहा है तो बालक का विकास बहुत ही सही तरीके से होता है। बुद्धि, इंटेलिजेंस, बच्चा का आईक्यू लेवल क्या है वो भी डिपेंड करता है कि बालक का विकास कैसा होगा, ठीक है। यौन, इसमें देखा जाता है कि लड़कियों, लड़कियाँ और लड़कों में अंतर पाया जाता है। लड़कियों का विकास जल्दी हो जाता है और लड़कों का विकास थोड़ा स्लोली होता है, ठीक है। अब देखते हैं विकास की विभिन्न अवस्थाएँ, स्टेज ऑफ डेवलपमेंट रॉस के अनुसार। शैशवावस्था एक से तीन वर्ष, पूर्व बाल्यावस्था तीन से छः वर्ष, उत्तर बाल्यावस्था छः से बारह वर्ष, किशोरावस्था बारह से अठारह वर्ष, ये रॉस के अनुसार है, ठीक है। ये बस चार भागों में ही इन्होंने विकास को डिवाइड किया है। हल्ला के अनुसार इन्होंने ग्यारह भागों में डिवाइड किया, जैसा कि आप देख रहे हैं। गर्भावस्था गर्भाधान से जन्म तक, शैशवावस्था जन्म से दो सप्ताह तक, बचपनावस्था तीसरे सप्ताह से दो वर्ष तक, पूर्व बाल्यावस्था तीसरे वर्ष से छह वर्ष तक, उत्तर बाल्यावस्था सातवें वर्ष से बारह वर्ष तक, वह संधि बारह वर्ष से चौदह वर्ष तक, पूर्व किशोरावस्था, यह वह संधि जो है एक किशोरावस्था और बाल्यावस्था के बीच की सेतु का काम करती है। लड़कियों में बारह से तेरह वर्ष में देखने को मिलता है, लड़कों में तेरह से चौदह वर्ष में देखने को मिलता है, ठीक है। पूर्व किशोरावस्था तेरह से सत्रह वर्ष तक, उत्तर किशोरावस्था अठारह से इक्कीस वर्ष तक, प्रौढ़ावस्था इक्कीस से चालीस वर्ष तक, मध्यावस्था इकतालीस से साठ वर्ष तक, वृद्धावस्था साठ वर्ष वर्ष के बाद, ठीक है। अब देखते हैं वैज्ञानिकों के अनुसार, वैज्ञानिकों का क्या कहना है, विकास की कितनी अवस्थाएं होती हैं। तो वैज्ञानिकों के अनुसार विकास की नौ अवस्थाएं हैं, ठीक है। इस पहला देखते हैं गर्भकालीन अवस्था, प्रीनेटल पीरियड, यह पंद्रह सॉरी यह पूरी गर्भ गर्भावस्था का समय होता है जो नौ माह तक चलता है। और सेकंड है शैशवावस्था, इन्फेंसी, यह पंद्रह दिन का समय को शैशवावस्था कहते हैं और ये समायोजन का भी समय इसे कहा जाता है। बचपनावस्था, बेबीहुड, दो सप्ताह से दो वर्ष तक, और यह संवेग प्रधान अवस्था होती है। इसमें बालक हर प्रकार के संवेग को व्यक्त करना सीख जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है बाल्यावस्था, चाइल्डहुड। इस ये दो प्रकार से होता है, दो प्रकार का होता है। पूर्व बाल्यावस्था जो दो से छः वर्ष तक का है, उत्तर बाल्यावस्था सात से बारह वर्ष तक का है। वह संधि बालिकाओं में यह अवस्था ग्यारह से तेरह वर्ष में पाई जाती है और बालकों में बारह से तेरह वर्ष, ठीक है। और ये देखिए इसमें इन्होंने हल्ला के अनुसार ये लिखे हैं बारह वर्ष से चौदह वर्ष, तो दोनों सही है। अब वैज्ञानिकों के अनुसार पूछेगा तो ये सही होगा, हल्ला के अनुसार पूछेगा तो ये सही होगा।
किशोरावस्था एडोलसेंस तेरह से इक्कीस वर्ष तक चलता है। पूर्व किशोरावस्था तेरह से सोलह वर्ष, उत्तर किशोरावस्था सत्रह से इक्कीस वर्ष, प्रौढ़ावस्था एडल्टहुड इक्कीस से चालीस वर्ष तक। यह यह गृहस्थ जीवन में प्रवेश करने का समय होता है। व्यक्ति अपने करियर का चुनाव करता है और अपना जीवन यापन करने की कोशिश कर रहा होता है। मध्यावस्था मिडिल एज इकतालीस से साठ वर्ष, इसमें व्यक्ति सामाजिक हो जाता है और समाज में अपनी प्रतिष्ठा को बनाए रखते हुए जीवन यापन करने और मान सम्मान कमाने की का इच्छुक रहता है और प्रयासरत भी रहता है। लास्ट है वृद्धावस्था, ओल्ड एज सिक्सटी वर्ष के बाद होता है। इसे ह्रास की अवस्था भी कहा जाता है क्योंकि इसे एज में व्यक्ति की मानसिक और शारीरिक क्षमता क्षीण होने लग जाती है। ओके, इस वीडियो में इतना रहने देते हैं। वीडियो पसंद आए लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। और नेक्स्ट टॉपिक होगा बाल विकास के सिद्धांत। Okay, thanks for watching, bye bye.